नमस्कार दोस्तों दांतों के बदरंग होने के कारण और उन्हें दूर करने के घर्यलू उपायों के बारे में आज हम सभी अपने इस वियों में जानेंगे दोस्तों आप सभी का स्वागत है आप सब हमारे वीडियोज को निरंतर देखते आ रहे हैं सुनते आ रहे हैं इसके से कि आपको सबसे पहले वीडियो जाते ही पता चलेगा आए आज हम दांतों की देख भालक से संबंधित जानकारियां यानि कि घरीलू दवाओं के बारे में जानते हैं हर किसी की चाहत होती है सुन्दर मुस्कान और मूतियों जैसे सफे दांत लेकिन कई बार विभिन्न प् फुटकारा पा सकते हैं सबसे पहले हम जानते हैं दोस्तों कि दांत बदरंग क्यूं होते हैं दांतों पर दाग बदसूरत लगते हैं लेकिन एक सख्त और साउधानी पूर्वक मुह की सफाई द्वारा दांतों से दाग को दूर और रोकने में मदद मिलती है दांतों में पर एक चिपचिपी परत की तरह होता है जिसके कारण दातों में बैक्टेरिया बढ़ने और दाग उत्पन होने लगते हैं इसको ठोर जमाव को वाइटनिंग उपचार के माध्यम से दूर करने की आउशक्ता होती है दोस्तों चाहे दातों के बदरंग होने के बहुत से विभिन प्रकारों का इस्तेमाल करना होता है दोस्तों शोध के अनुसार काली हरी यहां तक कि हरबल चाहे के सेवन से दातों के इनेमल खिसकने लगते हैं और कौफी के मुकाबले ज्यादा दाग पैदा करते हैं वाइन रेड वाइन एसीडिक ड्रिंक है इसमें मौजूद पिगमेंटेड मोलेक्यूल्स दातों के बदरंग होने का कारण होते हैं दूसरी और हलांके वाइट वाइन टार्क कलर की नहीं होती है फिर भी यह अपने तेज इसीडिक प्रकृती के कारण दाग का कारण बनती है करी पाउडर करी पाउडर का इस्तेमाल कई प्रकार के भ पैदा कर सकते हैं तम बाकू तम बाकू में मौझूद हानिकारक निकोटीन सेहत के साथ दानतों के लिए भी बहुत नुकसान दे होता है इसके सेवन से दातों में पीलापन और भूरे रंग जैसा जमाव पैदा होने लगता है यह साफ करना बोहुत ही मुश्किल होता है दोस रिट पास्ता सौंस इत्यादी दांतों में दाग का कारण बनता है आम तोर पर दांतों का एनमेल कमजूर होने के कारण आसानी से डार्क कलर के संपर्क में आ जाता है डार्क पिग्मेंटेड फल बहुत सारे फल जैसे ब्लूबेरी क्रेंबेरी अनार और काले अंगूर इंटी ऑक्सिडेंट और पोशक तत्तों से भरपूर होते हैं इनको एक सिमा तक इस्तिमाल करना चाहिए क्योंकि दांतों के संपर्क में आने पर इसमें मौजूद तेज पिग्मेंटेड मोलेक्यूल्स दांतों के एनमेल के साथ चिपक जाते हैं और दांतों को बदरंग कर देते हैं दोस्तों सौफ्ट ड्रिंग डार्क सोडा और प्यप दार्थों में मौजूद बैक्टिरिया दांतों में गंभीर मलीन की रण पैदा कर सकते हैं सोडा का बहुत ठंधा तापमान दांतों में संकुचन पैदा कर उन्हें जर जरा और समवेदन शील बना देता है इसके अलावा हलके रंग का सोडा भी अन्य अमलिये खादे पदार्थों और पैय के साथ मिलाने पर एसी डिक हो जाते हैं दोस्तों अब बदरंग दांतों के लिए उपचार दोस्तों की कैसे हम इने ठीक करें दांतों में दाग किसी के भी आत्म विश्वास और आत्म सम्म को प्रभावित कर सकता है दांत हमारे विक्तित्व की पहली चीज है जो किसी के बात करते समय या हसते समय नोटिस में आ जाती है इसलिए इनका सुंदर होना बहुत ही जरूरी होता है दोस्तों दांतों के बदरंग होने का इलाज औरल सफाई और खान पान का ध्यान रखकर किया जा सकता है तो आईए आज कुछे खम ऐसे ही उपायों के भारे में जानते है दोस्तों ख्याल रखना चाहिए समतोश जनक मुह की सफाई का ख्याल रखना चाहिए दोस्तों दिन में कम से कम दो बार दांतों की सफाई वाइटनिंग माउथ वॉशhh fian док gonnaplant दिसों और दि बैक्टिरिया फ्री रखें रात को सोते समय ब्रश न करने से दांतों में फसे बैक्टिरिया दो गुना तेजी से पनपते हैं और दांतों में धब्बे पैदा कर देते हैं इसलिए दांतों की सफेदी और दांतों के बीच फसे आहार को दूर करने के लिए नियमित रूप से रात को दातों में फ्लास के साथ ब्रश करना अत्यंत मातोपूर होता है आहार का ध्यान रखें सेब और गाज और दोनों अजवाइन के साथ मिलकर जैविक दाग को दूर करने के लिए काम करते हैं यह सलाईवा के निर्मान में सुधार कर शरीर के वाशिंग घटक के रुप म में मदद करता है दांतों का नियमित चेक अप कराएं जिहां दोस्तों नियमित रूप से दांतों का चेक अप करने से आपको लंबी अवधी के दागों से छुटकारा पाने में मदद मिल सकते हैं बहुत से दांतों पर दाग का इलाज घर पर नहीं हो सकता है इसलिए इसे लिए आपको नियमित रूप से अपने दांतों का चेक अप करवाना जरूरी हो जाता है दोस्तों हर भोजन के बाद कुल्ला करें कुछ खादे और पेपदार्थ आपके दांतों को बदरंग कर उन्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं इसलिए कुछ भी खाने के बाद कुल्ला क को बनाये रखने के लिए दांतों के लिए आवशक समगरी खरीदने चाहिए दांतों के लिए इंटी टार माउथ वाश एक आवशक वस्तु है किसी को भी इसका लगातार उप्यों करने के लिए वाइट निंग टूथ पिष्ट के साथ खरीदना चाहिए दोस्तों तो के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों